स्टूडेंट, इससे पहले जो है आप लोग जो है कंप्लीट कर चुके हैं Singular किसे कहते हैं, plural किसे कहते हैं, और उसके बाद कितने सारे नियम हैं उसमें से आधे नियम जो है आप लोग पढ़ चुके हैं पहले वाले वीडियो में। अगर आप नए हैं, आप पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हैं तो उस पर जा करके क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद वहां से आप लोग पूरा वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए ये नेक्स्ट जो है इस नियम को हम लोग पढ़ लेते हैं और उसमें समझेंगे कि Singular से plural कैसे चेंज करेंगे। तो इस नियम के अनुसार जैसे कि आपके स्क्रीन पे आ चुका है, इस नियम में क्या कहता है, if a words ends in Y and it is the preceded by a consonant, Y is change into I and then E S is added to plural. Next है इसमें जो है आपका पहला क्या कहता है इसका हिंदी। सबसे पहले तो आ, हम लोग बिहारी है तो बिहारी सबसे ज्यादा ध्यान किस पे देता है, सबसे ज्यादा ध्यान देता है हिंदी पर। अब भैया इसका हिंदी कहाँ से आएगा, अरे हिंदी भी आएगा, टेंशन मत लीजिए, यहाँ पे हिंदी भी आपके लिए लिख के लाए हैं, ठीक है। इंग्लिश पढ़ रहे हैं फिर भी उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके लाए हैं, आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, परेशानी जो है हम ही लोग को है, पढ़ाने वाले को, ठीक है। अब जो है यहाँ पे हिंदी जो है आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, यहाँ कहता है यदि किसी शब्द के अंत में वाई हो, क्या हो, वाई हो, तो उस वाई को क्या करना है, आई में चेंज कर देना है, यानी बदल देना है। आई के जगह, वाई के जगह क्या लिखना है, आई लिखना है, और उसके बाद बदलने के बाद उसमें ई एस जोड़कर plural बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है इसमें इसका एग्जाम्पल से आप लोग को समझ में आएगा, जैसे कि आपके एग्जाम्पल यहाँ पे सामने में दिख रहा है Singular टू plural. सबसे पहले आप ध्यान दीजिएगा जो तीर के निशान दिख रहा है, इस तीर के निशान को जो है फॉलो कीजिएगा। अगर नहीं आपको दिख रहा है तो यहाँ पे आपके स्क्रीन पर नेक्स्ट आ गया तीर, ठीक है। अब जो है इस तीर के निशान से सबसे पहले Singular है, Singular के उस साइड, तीर के उस साइड क्या है, plural है। अब जो है singular to plural first example से हम लोग समझेंगे बॉडी। यहाँ पे क्या लिख दिख रहा है, बी ओ डी वाई, यानी बॉडी। बॉडी में क्या होगा, इसमें नियम के अनुसार क्या बोला है कि वाई हो और उससे पहले कोई कॉन्सोनेंट है, तो B O D Y, D क्या है, वाई से पहले डी आ रहा है तो डी क्या है, कॉन्सोनेंट है, ठीक है। तो इसलिए उस वाई को क्या करेंगे, आई में चेंज करेंगे, जैसे बी ओ डी आई लिखेंगे और उसके बाद ई एस जोड़ करके हम लोग plural बना देंगे, ठीक है। तो ई एस जोड़ करके plural बना दिए, जैसे कि बी ओ डी वाई था तो बॉडीज हो गया इस साइड, ठीक है, Singular से plural करते समय। अब जो है इसका एग्जाम्पल जो कि आपके स्क्रीन पे फिगर भी दिख रहा होगा एक बॉडी का। अब यानी एक बॉडी यानी Singular है, और जैसे plural में चेंज किए बॉडीज बनाए यानी एक से अधिक। अब कुछ बच्चा कमेंट करके ये पूछता है कि सर एक बॉडी और दो बॉडी दिखा रहे हैं, क्या दो से अधिक होगा, नहीं होगा? अरे एक से अधिक का मतलब ये हुआ कि एक से अधिक चार भी हो सकता है, चार लाख भी हो सकता है या दस लाख भी हो सकता है, ठीक है। तो ये टेंशन नहीं लेना। अब कुछ बच्चा जानते हैं क्या बोलता है कि बॉडी है सर फिगर दिखाए हैं, वो तो बॉडी जो था फोटो वाला था, का आदमी के बॉडी हो सकता है?
या भैंस का बॉडी हो सकता है, अरे भैंस जैसा दिमाग रखने वाला सब बॉडी हो सकता है, ठीक है। अब जो है नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपका C T, C I T Y, T Y यानी सी टी के बाद क्या आता है टी वाई, यानी वाई से पहले टी क्या है, एक कंसोनेंट है, और जब कंसोनेंट रहेगा तो कंसोनेंट को क्या है, यानी वाई से पहले कंसोनेंट टी है तो उस वाई को आई में चेंज करना है, यानी C I T I E S, cities हो गया है plural, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल आपके स्क्रीन पे आ चुका है जो कि है स्काई। क्या है? स्काई, एस के वाई, के क्या है? कंसोनेंट है, वाई से पहले के है तो के क्या है? कंसोनेंट है। इसको वाई को क्या करेंगे, उसी नियम के अनुसार आई में बदल लेंगे और ई एस जोड़कर plural बना दिए। नेक्स्ट एग्जांपल है आपका लेडी, यानी L A D Y lady, और उसके बाद वाला एग्जांपल में यहाँ पे वाई है तो आई में चेंज किया है और ये जोड़कर plural बना दिए हैं। फिर है नेक्स्ट एग्जांपल है आपका baby, B A B Y, Y जो है वाई से पहले देखिए क्या दिख रहा है, बी, बी क्या है, एक कंसोनेंट है, और जब कंसोनेंट है तो वाई को आई में बदलकर तब ई एस जोड़कर plural बनाया जाता है, जैसे कि बी ई एस बेबी जो है एटसेट्रा इस तरह का होगा। जैसे कि बेबी, बेबी मीन्स बच्चा, यानी एक जो है बच्चा यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद है आपका क्या है, दूसरा में है baby, B A B I E S babies, ठीक है, एटसेट्रा इस तरह का जो है शब्द आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है यहाँ पे आपको बेबी जो है singular थी, यानी एक बच्ची थी तो क्या थी, यानी एक बच्चा था तो वहां पे singular था, और एक से अधिक यानी अनेक, यानी एक से अधिक का मतलब एक से अधिक अनेक भी हो सकता है, तो ये सब क्या है, ये बडीज है, ठीक है, बेबीज है, ठीक है, एटसेट्रा इस तरह के बहुत सारे शब्द आएंगे, उसको आप लोग इस नियम के अनुसार बना सकते हैं। नेक्स्ट आपका जो है नियम आ गया है आपके स्क्रीन पे। नेक्स्ट इसमें कह रहा है if a words ends in Y and it is preceded by a vowel only S is added to plural, ठीक है। इसका हिंदी, ठीक है, हिंदी में यहाँ पे आपको मिलेगा, यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे क्या कह रहा है, यदि किसी शब्द के अंत में क्या हो, यदि किसी शब्द के अंत में वाई हो और वाई के पहले कोई वॉवेल हो तो उसमें केवल एस जोड़कर plural बनाया जाता है, ठीक है। अब जो है इस नियम के अनुसार हम लोग ध्यान देंगे नीचे एग्जाम्पल में कि यहाँ पे एग्जाम्पल में क्या आता है। यहाँ पे एग्जाम्पल में सबसे पहला एग्जाम्पल जो है है बॉय, यानी बी ओ वाई, यानी वाई जो है क्या है, वाई से पहले देखिए ओ है, ओ क्या है, एक कंसोनेंट है। जब ओ सॉरी ओ क्या है, वॉवेल है, तो वाई से पहले ओ भवेल है तो इसलिए उसमें क्या करेंगे, केवल एस जोड़कर plural बना देंगे। जैसे बॉय बॉयज, यानी बॉय मीन्स एक लड़का, जैसे कि ये हीरो लड़का आपको दिख रहा है, नहीं खेसरिया नहीं है, ये छोटा एक बच्चा है, ठीक है, ये एक लड़का है। तो यहाँ पे जो है एक लड़का Singular हो गया, दूसरा क्या है plural, यानी बहुत सारे बच्चे आपके स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे जो है, यहाँ पे बहुत सारे लड़के जो है ये आ चुके हैं। ये क्या है, एक Singular से plural बनाए हैं। अब इसमें कोई लगता है गिन के पूछने है सर इसमें तो पांचे गो लड़का का फिगर है, पिक्चर था। अरे पांच गो हो या पांच हजार हो, जब Singular से तुम plural चेंज कर दिया तो उसमें थोड़े देखना है कि पांच गो है या कि पचास गो है या दो गो है, एक से अधिक हो जाना चाहिए, ठीक है। एक से अधिक दो हो सकता है, पांच हो सकता है, ये माने इससे बहुत ज्यादा भी हो सकता है, ईटीसी यानी एटसेट्रा हो सकता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आपके स्क्रीन पे टॉय, टी ओ वाई, यानी वाई है और वाई के पहले क्या है, ओ है, जो कि क्या है, भवेल है, तो इसलिए इसमें भी हम लोग केवल एस जोड़कर plural बना देंगे, जो कि आपके स्क्रीन पे देख रहा है। फिर नेक्स्ट है थर्ड नंबर एग्जांपल है की, के ई वाई, यानी वाई से पहले क्या है, ई है, तो जब ई है वाई से पहले तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, केवल एस जोड़कर plural बनाएंगे। जैसे की, की मीन्स क्या होता है, चाबी, और वाई में, वाई के बाद हम लोग क्या करेंगे, एस जोड़ देंगे तो कीज हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि की मीन्स चाबी, एक चाबी आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, ठीक है, यार बड़ा है या छोटा है, ठीक है, आपके घर का भी चाबी हो सकता है, आपका मकान का भी चाबी हो सकता है, या आपका दुकान के भी चाबी हो सकता है। बहुत सारे टेढ़ा मेढ़ा सवाल करते हो तुम लोग, ठीक है, बीच में छोड़ के भाग जाते हो नो वीडियो, तो बहुत गुस्सा आता है, ठीक है। पहले आप लोग जो है इसको पूरा देखिए, समझ में आएगा, और नहीं तो बीच में छोड़ के भाग जाता है, बाद में कहता है सर इसका ये बाद वाला नियम कौन होगा। अरे पहले बेहुदा देख लो एक बार, पूरा देखने के बाद तब ना समझ में आएगा। अब जो है नेक्स्ट है की, यानी की मीन्स चाबी, एक चाबी दिख रहा है आपका, और इसका plural क्या होगा, बहुत सारा चाबियां, यानी एक से अधिक। जैसे कि यहाँ पे दो गो दिख रहा है, ठीक है, एक से अधिक दो भी हो सकता है और सारा भी बहुत ज्यादा दस बीस पचास साठ हो सकता है एटसेट्रा। इस तरह का जो है अगर नियम आएगा, इस तरह का अगर कोई आपको मीनिंग आएगा तो इस तरह से इस नियम को पालन करके बना सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल।